नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV Bihar और मैं हूं आपके साथ पारुल त्रिपाठी। राजनीतिक रणनीतिकार Prashant Kishor की पार्टी जन सुराज तो बन गई, लेकिन पार्टी के गठन के साथ ही प्रशांत पर BJP की बी पार्टी होने की बात चुनाव में चर्चा में आ चुकी है। इस चर्चा की वजह यह बताई जा रही है कि उनके 2 अक्टूबर के अधिवेशन में यादव और मुसलमानों की संख्या उम्मीद से कम रही। शायद मुसलमान समाज को अभी भी ये लग रहा हो कि PK BJP के लिए काम कर रहे हैं और उनकी पार्टी से जुड़े लोगों में अभी मुसलमानों की संख्या कम हो। हालांकि Prashant Kishor ने BJP के साथ कभी भी गठबंधन करने से साफ इनकार नहीं किया है।
BJP के साथ गठबंधन पर क्या बोले PK?
दरअसल पार्टी लॉन्च करने के बाद Prashant Kishor ने मीडिया संस्थान से खास बातचीत की और उसमें जब उनसे पूछा गया कि क्या वो भविष्य में BJP के साथ गठबंधन करने की सोच रहे हैं तो उन्होंने इससे साफ इनकार कर दिया और कहा कि वो BJP के साथ कभी भी गठबंधन नहीं करेंगे। लेकिन RJD सांसद मीसा भारती ने बिहार की राजनीति में Prashant Kishor की भूमिका को खारिज करते हुए कहा है कि जनता समझ चुकी है कि Prashant Kishor भारतीय जनता पार्टी को फायदा पहुंचाने के लिए अपनी पार्टी बना रहे हैं और वो BJP की B team के तौर पर काम कर रहे हैं। वहीं जब उनसे पूछा गया कि RJD बार बार उन्हें Prashant Kishor पांडे क्यों बुलाती है, क्या बिहार की राजनीति में ऊंची जातियों का स्कोप कम है, क्या RJD ये सब इसलिए कह रही है क्योंकि मुस्लिम समुदाय का समर्थन मिल रहा है, इस पर उन्होंने कहा कि यह RJD की संस्कृति है, RJD का उत्थान और पतन जाति के आधार पर ही होता है।
RJD के सवाल पर कही बड़ी बात।
उन्होंने कहा कि RJD के लोग जाति से आगे ना तो कुछ समझते हैं और ना ही कुछ समझ सकते हैं। लालू तेजस्वी ये नहीं कहते कि वो यादव समाज के सबसे काबिल व्यक्ति को मुख्यमंत्री बनाएंगे। इन लोगों को सिर्फ अपने परिवार की चिंता है। मैं आपके माध्यम से पूछना चाहता हूं कि लालू के राज्य में कितने यादव बच्चे आईएएस, प्रोफेसर और डॉक्टर बने। साथ ही Prashant Kishor ने बातचीत में बताया कि क्यों लोग 30 साल से लालू और नीतीश को चुन रहे हैं। PK ने कहा कि जनता वोट कर रही है लेकिन उनको पसंद नहीं करती है, मजबूरी में, डर में वोट कर रही है। लालू के डर से BJP को वोट करती है और BJP के डर से लालू को वोट करती है। हमने एक विकल्प देने की कोशिश की है, अब जनता को तय करना है। जनता की पसंद जन सुराज है। बिहार में शराबबंदी को लेकर PK ने कहा कि इससे कोई फायदा नहीं है, वो उसे हटाएंगे। उन्होंने कहा कि इससे जो पैसा आएगा उससे नई शिक्षा व्यवस्था खड़ी कर सकते हैं ताकि युवाओं को बाहर पढ़ने नहीं जाना पड़े। बच्चों के लिए विश्व स्तरीय शिक्षा व्यवस्था बिहार में बनाएंगे। बिहार में शराबबंदी बस नाम की है, होम डिलीवरी हो रही है, बीस हजार करोड़ का नुकसान हो रहा है। PK ने कहा कि बिहार में भूमिहीनता खत्म करने की तो भूमि सुधार करना होगा।
उन्होंने कहा कि हम जो सही है वही बोलेंगे, वोट देना है दीजिए, नहीं देना है मत दीजिए। अभी लालू और मोदी का कैंडिडेट रहता है, कैंडिडेट खराब भी रहता है तो जनता मजबूरी में चुनती है। मेरी पार्टी में जनता उम्मीदवार चुनेगी। चुनाव जीता विधायक काम नहीं करेगा तो राइट टू रिकॉल की नीति के तहत हटाया जाएगा, जनता ही हटाएगी। इसके साथ आपको बता दें कि Prashant Kishor ने अपनी पार्टी को लेकर भी कुछ बड़ी बातें कही हैं।
या तो हम अर्श पर या फर्श पर।
Prashant Kishor ने कहा कि इस साल चार विधानसभा चुनाव पर उपचुनाव हैं, जन सुराज पार्टी चारों सीटों पर लड़ेगी। उन्होंने 2025 के विधानसभा चुनाव को लेकर कहा कि दो में से 130 सीटें भी आई तो इसको मैं अपनी व जन सुराज की हार मानूंगा। PK ने कहा कि हमने बहुत मेहनत की है, अपने जीवन का सब कुछ झोंक दिया है, इसके साथ 130 सीट आई तो मेरी हार होगी। PK ने कहा कि साल भर के अंदर पूरे देश देखेगा, या तो हम अर्श पर होंगे या फर्श पर रहेंगे। अब जान लेते हैं कि
Prashant Kishor की जनसुराज में कौन होगा बैकबोन?
पॉलिटिकल एनालिस्ट से नेता बने Prashant Kishor ने 2 अक्टूबर को अपनी पार्टी जन सुराज लॉन्च कर दी। अगले साल बिहार में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, इसीलिए PK अपनी जन सुराज पदयात्रा को जारी रखेंगे। इस बीच ये जानना होगा कि पार्टी की बैकबोन यानी प्रमुख चेहरा कौन होगा। समझना होगा कि कैसे पार्टी अन्य दलों से अलग हटकर अपनी जगह बना पाएगी और क्या उसके लिए चुनौतियां होंगी। Prashant Kishor कह चुके हैं कि उनकी पार्टी जनसुराज में हर वर्ग से नेता और कार्यकर्ता जुड़ेंगे। पार्टी में शिक्षित लोगों को भी जोड़ना होगा। इसके तहत अब तक 100 से भी ज्यादा पूर्व आईएएस और आईपीएस अधिकारी जनसुराज से जुड़ चुके हैं। अगर पार्टी के बड़े नेताओं की बात करें तो केंद्र सरकार में मंत्री रह चुके डीपी यादव, भाजपा के पूर्व सांसद छेदी पासवान और पूर्व सांसद पूर्णमासी राम जुड़ चुके हैं। वहीं मधुबनी के रहने वाले मनोज भारती पार्टी के कार्यवाहक अध्यक्ष बने हैं। इन्होंने नेतरहाट से अपनी पढ़ाई पूरी की। इसके बाद आईआईटी कानपुर और आईआईटी दिल्ली से एमटेक किया। बात करें जनसुराज के एजेंडा की तो पार्टी गरीब, रोजगार और पलायन का मुद्दा लेकर जनता के बीच जा रही है।
अब जब Prashant Kishor ने अपनी पार्टी का गठन कर दिया है तो उनसे कई सवाल हैं, कई चुनौतियों का उन्हें सामना करना पड़ेगा, कई सवालों के जवाब उन्हें देने होंगे। पहला और बड़ा सवाल तो यही है कि Prashant Kishor ने कहा है कि वो ना तो पार्टी के अध्यक्ष बनेंगे, ना ही मुख्यमंत्री बनेंगे, तो फिर पार्टी का संचालन कैसे करेंगे? क्या उन्होंने राजनीतिक दल का गठन इसीलिए किया है कि चुनाव लड़ाने का काम वो अन्य दलों के लिए किया करते थे, अब वो अपने दल के लिए करेंगे, चुनाव लड़ेंगे नहीं, सिर्फ लड़वाएंगे क्या? अगर मान लिया जाए कि Prashant Kishor बिहार विधानसभा 2025 में अपनी उम्मीद के अनुरूप सफलता पा लेते हैं तो फिर मुख्यमंत्री कौन होगा, कैसे तय होगा? अगर वो मुख्यमंत्री बना लेते हैं तो क्या वो मुख्यमंत्री आगे चलकर भी Prashant Kishor के विचारों को आगे बढ़ाएगा? क्या गारंटी है कि वो अपनी राजनीतिक चाल नहीं चलेगा? Prashant Kishor के शब्दों में ही कहें तो उन्होंने जन सुराज के प्रदेश अध्यक्ष मनीष भारती के तौर पर एक नमूना पेश किया है और इसी तरह के नमूनों के आगे की राजनीति करेंगे। देखना दिलचस्प होगा कि मुख्यमंत्री के संभावित उम्मीदवार के तौर पर किस तरह का नमूना पेश करते हैं। पलायन को रोकने के लिए रोजगार की गारंटी।
Prashant Kishor लोगों के पलायन को रोकने के लिए रोजगार की भी बात कर रहे हैं। उनका कहना है कि लोगों को 10 से बारह हजार तक के रोजगार बिहार में ही मिल जाएंगे। इसके लिए उन्हें बाहर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। केवल रोजगार बल्कि गरीबों के लिए पेंशन की राशि भी बढ़ाई जाएगी। Prashant Kishor अपना फोकस गांव की पंचायत पर कर रहे हैं। दरअसल बिहार की आधे से ज्यादा आबादी गांव में बसती है और गांव में विकास उतना हो नहीं पाया है, इसीलिए Prashant Kishor का फोकस गांव की पंचायत पर है। उनका कहना है कि वो अपनी पदयात्रा के जरिए बिहार के सभी 8,500 पंचायत तक पहुंचेंगे और अपने विकास के प्लान को बताएंगे। PK ने बिहार में बंद पड़ी फैक्ट्री के रिवाइवल की भी बात कही है। उनका कहना है कि बिहार के विकास के लिए उनकी पार्टी का रोड मैप अगले साल फरवरी तक आ जाएगा और इसके लिए 10 अर्थशास्त्री लग रहे हैं। नीतीश कुमार ने कहा था कि बिहार के पास समुद्र नहीं है, इसीलिए उन्हें आलू और बालू से ही काम चलाना होगा। नीतीश कुमार के इस बात पर तंज कसते हुए PK ने कहा था कि बिहार में गन्ने की खेत तो हैं, फिर चीनी मिलना क्यों बंद है। इसके बाद Prashant Kishor ने कहा,
शिक्षा को शराबबंदी से जोड़ा।
Prashant Kishor शराबबंदी को लेकर काफी मुखर हैं। उनका कहना है कि जैसे ही उनकी सरकार बनेगी 15 मिनट के भीतर शराबबंदी खत्म कर दी जाएगी। उनका कहना है कि शराब से होने वाले राजस्व आय को एजुकेशन पर खर्च किया जाएगा। PK का ये भी कहना है कि भले ही उनकी शराबबंदी वाली बात महिलाओं को पसंद ना आए और वो उन्हें वोट ना दें, लेकिन वो गलत नहीं बोलेंगे। PK की जन सुराज जैसे समय में अस्तित्व में आई है जब यहाँ पहले से ही कई राजनीतिक दल जमीनी तौर पर अपनी पकड़ मजबूत किए हुए हैं, जैसे लालू यादव की राष्ट्रीय जनता दल, नीतीश कुमार की जनता दल, कांग्रेस और भाजपा जैसी राष्ट्रीय पार्टियां भी यहां पर हैं। ऐसे में PK के लिए अपनी पकड़ मजबूत बनाना बड़ा चैलेंज होगा। बिहार की राजनीति जातियों से होकर गुजरती है। हर जाति की एक एक पार्टी है, जैसे लालू यादव की पार्टी यादव और मुसलमानों की है, नीतीश कुमार की पार्टी कुर्मी और कुशवाहा की है, मुकेश सहनी की पार्टी निषाद समाज के लिए है। ऐसे में Prashant Kishor के लिए इन सभी पार्टियों के कोर वोटरों को अपने पक्ष में लाना भी एक बड़ी चुनौती होगी। महिला वोटरों को अपनी ओर लेकर आना भी Prashant Kishor के लिए बड़ी चुनौती होगी। जैसे कि PK कहते हैं कि वो शराबबंदी को खत्म कर देंगे, ऐसे में महिला वोटर उनसे दूर हो सकती हैं। बिहार में नीतीश कुमार को महिला वोट बैंक का समर्थन इसीलिए है क्योंकि वो शराबबंदी की बात करते हैं। Prashant Kishor शुरुआत से ही कहते आ रहे हैं कि उनकी पार्टी बाकी राजनीतिक दलों से अलग होगी, जिसका फोकस हर वर्ग के लोगों पर और हर फील्ड के लोगों पर होगा। पार्टी अपने साथ साधारण लोगों से लेकर बड़े-बड़े पूर्व अफसर और समाज सेवकों को जोड़ रही है। इतना ही नहीं, दूसरे दलों के तमाम नेता और कार्यकर्ता भी पार्टी से जुड़ रहे हैं। तो इस तरह से Prashant Kishor ने अपनी पार्टी का विजन बताया और अब इस पर आपका क्या सोचना है कमेंट सेक्शन पर हमें जरूर बताएं। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV Bihar.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।